Hello friends, मैं हूं राजन और आप देख रहे हैं हमारा चैनल RD boutique. Friends, आज के वीडियो में मैं आप सभी लोगों को एक ज़बरदस्त ब्लाउज का डिज़ाइन बता रहा हूं। इसके लिए हमने ये बैक साइड का फर्मा लिया हुआ है। सबसे पहले देखते हैं गले की कटिंग को। तो यहाँ पर देखना, ऊपर गले का निशान लगेगा 2.25 इंच पर। ये इस प्रकार का एक निशान 2.25 इंच का यहाँ पे लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर देखना है ये वाली दूरी, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर है ये 3 इंच का। तो ये 3 इंच की दूरी से ये पूरा निशान लगते हुए आएगा। ये इस तरीके से आपको इसे नापते जाना है और ये पूरा निशान लग जाएगा आर्महोल की तरफ। ये ऐसे पूरा निशान आर्महोल की तरफ राउंड होते हुए आएगा। ये काफ़ी अलग डिज़ाइन है, अभी तक जितने भी मैंने डिज़ाइन बताए हैं उनसे अलग है। ये डिज़ाइन आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। अब ये निशान लगाने के बाद जो है हम यहाँ पर गले का निशान लेंगे गहराई का। तो यहाँ पर हम गला लेंगे 10.5 इंच का। देखो निशान को मैंने हाईलाइट कर दिया है, डार्क कर दिया है, तो इससे आप लोगों को क्लियरली ये समझ में आएगा। कटिंग पे ध्यान दीजिए क्योंकि कटिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब यहाँ पर देखना, इसको हमें मिलाना है गले के शेप को। तो ये देखिए यहाँ पर ये गैपिंग है 4.25 इंच का, तो यहाँ से हम इसको मिला लेंगे। अब ये मिलेगा किस तरीके से, स्केल का यूज़ करना है। स्केल से ये एक निशान लिए और उसके बाद ये वाला जो निशान है इसको यहाँ से मिलाना है और फिर हम यहाँ पर देंगे गले का शेप। ये ऐसे, ये जा कर के मिल जाएगा ऊपर। तो इस प्रकार का निशान लगाने के बाद आप यहाँ पर करोगे कटिंग, और कटिंग ऊपर से ही करेंगे ये वाली लाइन पे इस तरीके से। आपने अभी तक दिलीप टेलर्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जो कि हमारा मेन चैनल है, तो वहाँ पर जा कर के आप उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। 3,40,000 लोग ऑलरेडी उस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं। अगर आपने नहीं किया है तो आप भी कर लीजिएगा। और ये कटिंग हमें यहाँ पर इस तरह से करनी है। ये गले के शेप के लिए होगा, जो कि बिल्कुल गोल गले का शेप है। अब ये जो सारा पेपर हमने कटिंग किया हुआ है, इसकी कटिंग हमें करनी है कपड़े पर। तो वापस से इसको कपड़े पर इस प्रकार से जमा करके रखते हैं। ये वाला पीस भी यहाँ पे रख लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर ध्यान देना, काटने से पहले हमें लगाना होगा चौक से निशान। सबसे पहले लगाएंगे नीचे वाले हिस्से पर, ये इस प्रकार से बिल्कुल फिक्स यहाँ पे निशान लगाना है, कोई भी मार्जिन वगैरह नहीं देंगे। ये ऐसे। उसके बाद इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेना है, यहाँ पर मार्जिन आएगा और ये वाला जो पीस है इसको हटा देते हैं। तो अभी देखिए निशान लगाने के लिए ये इस प्रकार से गले पे भी बिल्कुल फिक्स निशान लगेगा। केवल ये वाला जो हिस्सा है इसमें हमें देना है मार्जिन।
तो ये पहले फिक्स का निशान, उसके बाद ये यहाँ पर इस तरीके से एक्स्ट्रा मार्जिन, ये ऐसे। अब इसको हटा लेते हैं। इतना करने के बाद ये वाला जो पीस है इस पर भी पूरा निशान लगा लेना है कटिंग करने के लिए, ये ऐसे। और ये निशान लगा करके आपको काट लेना है कपड़े को। तो ये देखो फ्रेंड्स, अब ये वाला पीस भी ऊपर कर लेते हैं। अब कर देनी है कटिंग। तो ये इस प्रकार से काट लेना है। और डिज़ाइन पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर करना। ये पीस काटने के बाद जो है ये वाला भी पूरा कर लेते हैं कटिंग। और ये कटिंग करने के बाद देखते हैं किस तरीके से इस डिज़ाइन को बनाना है। बहुत ही ज़बरदस्त डिज़ाइन है, उम्मीद करूँगा आप सभी लोगों को पसंद आएगा। तो ये हमने इस तरीके से काटा। अब ये जो है यहाँ पर ऐसे फिट होगा। तो चलिए अब देखते हैं स्टेप बाय स्टेप इसको तैयार कैसे करना है। अब इन पे आप चाहें तो फ्रेंड्स अस्तर का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने किया है। अगर आपको ये ब्लाउज अस्तर वाला बनाना है तो सिंपल बनाओगे तो भी चलेगा। इसके बाद यहाँ पर हम पाइपिंग का इस्तेमाल करेंगे। पाइपिंग लगाना है तो यहाँ पे हम नॉर्मल गोल पाइपिंग का यूज़ कर सकते हैं, डोरी वाली पाइपिंग लगाने की ज़रूरत नहीं है। इस प्रकार का आप कोई भी यहाँ पे पाइपिंग लगाइए, डोरी वाली पाइपिंग भी लगा सकते हो। ये इस तरह से मोड़ना और बिल्कुल हल्के हाथों से इसको हल्का हल्का खींचते हुए फिट करेंगे। केवल राउंड पे ही थोड़ा सा इसको खींचा जाता है और इसके बाद इसको पलटा लेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा गोल पाइपिंग को अच्छे से लगाने के लिए, अगर आपको प्रॉब्लम होती होगी तो। ये इस प्रकार से इसको मोड़ करके ये पाइपिंग हम बना लेंगे। तो ये पूरा पाइपिंग बनाते हैं, उसके बाद देखते हैं आगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस राउंड पे हमने पाइपिंग लगा लिया। अब उसी तरीके से ये वाला जो पीस है इन दोनों पर भी हमें पाइपिंग लगाना है, दोनों राउंड पे। तो इनमें भी हम लगा लेते हैं, वही गोल पाइपिंग का यूज़ करना है। और इस पर भी पाइपिंग लगाने के बाद हम देखेंगे कि आगे इसमें किस तरीके से और डिज़ाइन करना है। लेस वगैरह लगाने के लिए भी बताऊंगा।
तो यहाँ पर एक प्लेजर के मार्जिन से आपको पाइपिंग को फिट करना है। फिट करने के बाद इसको मोड़ करके अच्छे से पाइपिंग निकाल लेना, बिल्कुल पतला ना निकालें, थोड़ा सा मोटा पाइपिंग निकालें, तो इसमें क्या है लुक जो है अच्छा आता है। अभी देखते हैं इसको पलटाने के लिए। तो यहाँ पर इस प्रकार से क्रीज लगाना, क्रीज लगाने के बाद ये ऐसे बिल्कुल हल्के हाथों से इसको मोड़ेंगे और ऊपर एक सिलाई लगा देना है पलटा करके। तो ये करते हैं कंप्लीट, और कंप्लीट करने के बाद देखते हैं आगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पाइपिंग का पूरा काम हो चुका है। अब इसके बाद हमें पाइपिंग के साइड में लेस लगाना है, जिससे कि इसका लुक और भी अच्छा होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लेस आपको यहाँ पर कम से कम हाफ इंच गैप करके लगाना है, ताकि पाइपिंग का भी लुक आए और लेस का भी। तो ये लेस हम यहाँ पर देखिए किस प्रकार से लगाएंगे। बारीक सुई का आप यूज़ करके लेस लगा सकते हो, ये ऐसे, क्योंकि लेस हम जब लगाते हैं राउंड पे तो ये खींचने लगता है, इसलिए कभी भी ध्यान रखें कि लेस को खींचते हुए नहीं लगाते। ये इस प्रकार से बिल्कुल धीमा धीमा लगाएं, ताकि इसमें कहीं पर भी ना तो सलवट आनी चाहिए ना खिंचाव आना चाहिए। तो ये एक साइड का मैं लगाने के लिए बता देता हूँ किस तरह से लगेगा, और बिल्कुल उसी तरीके से जो ऊपर के दोनों राउंड है उस पर भी लगाना है। और ये जो लेस है इसमें हमें दोनों किनारों पर सिलाई लगाना पड़ेगा। कुछ लेस ऐसे आते हैं जिनमें एक सिंगल सिलाई से ही वो फिट हो जाता है। और फ्रेंड्स, आप सभी से मैंने पूछा था कि आप इस चैनल पर ब्लाउज डिज़ाइन देखना चाहते हैं या ब्लाउज की कटिंग, तो 87% लोगों ने वोट किया है डिज़ाइन और कटिंग दोनों देखने के लिए। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, इस चैनल पर दोनों ही आपको देखने को मिलेंगे। कटिंग के भी वीडियोज़ इन फ्यूचर अब आया करेंगे। तो ये देखिए, ये हमने लगा लिया और एक किनारे पर ही सिलाई लगाए तो दूसरे किनारे पर भी हमें इसमें लगाना होगा सिलाई, और बहुत ही अच्छा लुक आएगा इसमें। ये ऐसे।
तो बाकी दोनों पीस पर जब हम लेस लगाएंगे तो इसका जो लुक है वो कुछ इस प्रकार से आएगा। देखिए इसको जमाना कैसे वो भी मैं बता देता हूँ। ये यहाँ पर इस तरह से रखेंगे और उसके बाद ये वाला पीस यहाँ पे ऐसे रखना है और अब सिलाई से इसको चिपका लेना है। तो ये जो सिलाई आप लगाओगे ये बिल्कुल पाइपिंग के किनारे से लगाना, और मजबूती चाहते हैं तो यहाँ पे डबल सिलाई भी कर सकते हैं। दूसरी सिलाई लेस के किनारे से लगा देना, ये इस तरह से। तो ये दो सिलाई से अच्छा मजबूत हो जाएगा। और इसमें हम चाहें तो डबल लेस का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आप लोगों को एक फ़ोटो शेयर करूंगा इस वीडियो के लास्ट में, तो वो फ़ोटो आप लोग देखिएगा किस तरीके से डबल लेस में भी ये जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा लगेगा। तो इस तरफ भी हम इसको चिपका करके कर लेते हैं कंप्लीट और देखते हैं इसका फाइनल लुक। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से इस डिज़ाइन का लुक आएगा। मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को ये पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।